हेलो एवरीवन, आज है 10 फरवरी और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Rail Vikas Nigam के बारे में। 71 रुपीस का शेयर है, हल्की सी गिरावट हमें यहाँ पर देखने को मिली है और जैसे मार्केट क्लोज हुआ उसके बाद कंपनी के क्वार्टर थ्री के नतीजे सामने आए हैं और नतीजे जो है वो एवरेज है, ना ही मैं अच्छे कहूँगा ना ही मैं बुरे कहूँगा, एवरेज कहूँगा। और वीडियो में उसके बारे में बातचीत भी करेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो 71 रुपीज़ का शेयर है Rail Vikas Nigam का। पिछले एक महीने में अगर हम देखें तो पिछले एक महीने में Rail Vikas Nigam ने के जो शेयर है उसमें दो परसेंट का ग्रोथ भी है। एक बड़ी रफ्तार हमने देखी सत्तर से अस्सी तक की, बाद में लगातार ये टूट रहा है, थोड़ा बहुत भी बाउंस बैक बीच में दिखाया, उससे ज़्यादा की गिरावट दिखाता हुआ ये नजर आया। लेकिन एक साल में देखा जाए तो भैया अच्छा खासा पैसा बना कर दिया है इसने और ऐसी रफ्तार बहुत कम देखने को मिली है Rail Vikas Nigam, शायद ये पहली बार है इतनी बड़ी तेजी अगर हम देखें तो, इस तरीके की तेजी। ठीक है, तेजी से पहले भी आई है। अब देखिए उनतीस तीस के आसपास लंबे समय तक कंसोलिडेट किया और एकदम से फट गया, एकदम से अस्सी पे चला गया, टूटा जरूर फिर बाउंस बैक किया, अभी टूट रहा है, थोड़ा बहुत और करेक्शन आपको देखने को मिल सकता है Rail Vikas Nigam में, लेकिन मैं बेचने की सलाह नहीं दूंगा। मेरे हिसाब से गिरावट में मौके बनेंगे, कहां पर बनेंगे वो हम बातचीत करें। उससे पहले कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट्स पे चलते हैं। तो कंपनी का जो रेवेन्यू हुआ है वो एक प्रतिशत का डिक्लाइन है, पांच हजार बारह करोड़ का रेवेन्यू हुआ है, कम है थोड़ा सा। प्रॉफिट अगर आप देखो तो तीस परसेंट ज्यादा है, तीन सौ अस्सी करोड़ से भी ज्यादा का मुनाफा हुआ है, जो पिछले साल इसी क्वार्टर में दो सौ पिचानवे करोड़ था। अब देखने में लगेगा कि भैया बहुत अच्छा था, तीस परसेंट का ग्रोथ है, लेकिन पिछले क्वार्टर से अगर मैं कंपेयर करूँ तो भैया तीन सौ अस्सी करोड़ का जो प्रॉफिट है वो तो पिछले क्वार्टर में भी था, इस क्वार्टर में भी उतना ही है, मतलब क्वार्टर ऑन क्वार्टर ग्रोथ नहीं है। प्रॉफिट में क्वार्टर ऑन क्वार्टर ग्रोथ जो होना चाहिए अच्छा खासा वो नहीं है, और यही वजह है कि मैं इसको एवरेज कह रहा हूं। रेवेन्यू की भी अगर हम बात करें तो एक परसेंट का ग्रोथ है और यही वजह है कि मैं इसको एवरेज रिजल्ट्स कह रहा हूं। अगर रेवेन्यू में थोड़ा सा और ग्रोथ होता, प्रॉफिट में थोड़ा सा और ग्रोथ होता तो डेफिनेटली मैं इसको अच्छा रिजल्ट्स कहता, लेकिन अभी मैं इसको एवरेज कह रहा हूं। उसका सबसे बड़ा रीजन यही है कि नतीजे जो आए हैं वो उतने अट्रैक्टिव नहीं है। मिड कैप शेयर है ये, चौदह से पंद्रह हजार करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप है। वॉल्यूम्स अगर आज देखोगे तो Rail Vikas Nigam के वॉल्यूम्स तैंतीस से चौंतीस लाख के आसपास देखने को मिले, जो कि ठीक ठाक है, ठीक ठाक है। ये कंपनी देखो सरकारी कंपनी है, ये रेलवे के सेक्टर से जुड़ी हुई कंपनी है, अच्छा खासा डिविडेंड पे करने वाली कंपनी है। सरकार के पास सबसे ज्यादा होल्डिंग है और प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया सबसे बड़े प्रमोटर है। अठहत्तर पॉइंट बीस परसेंट की होल्डिंग है, एक भी शेयर गिरवी नहीं है। छह म्यूचुअल फंड स्कीम्स का पैसा लगा है। और यहाँ पर आप अगर आप देखो तो हाईएस्ट पब्लिक शेयर में एल आई सी है सिक्स पॉइंट परसेंट की होल्डिंग के साथ। Rail Vikas Nigam देखा जाए तो भैया कंपनी जो है वो सरकारी कंपनी है, डूबेगी कभी नहीं, और क्योंकि इस सेक्टर में बहुत कुछ करना बाकी है, according to money control user बेचने की सलाह कोई नहीं दे रहा है, मैं भी नहीं दूंगा, जो मैंने स्टार्टिंग में ही बोला कि मेरी बेचने की सलाह नहीं। इवन जब ये शेयर आपको 20 रुपए पर मिल रहा था, 15 पे मिल रहा था, 25 पे मिल रहा था, 22 पे मिल रहा था, कई सारे वीडियोस थे मेरे कि भैया खरीदो, भूल जाओ इसको, क्योंकि लॉन्ग टर्म में पोटेंशियल है इसमें। आपको हर साल अच्छा खासा डिविडेंड तो मिलता ही रहेगा, लेकिन साथ ही साथ कंपनी में एक अच्छी तेजी भी लॉन्ग टर्म में मिलेगी। अगर हम डिविडेंड की बात करें तो साल में 2-3 बार डिविडेंड पे करता है, 2 बार पे करता है। अब देखिए तो अच्छा डिविडेंड पेइंग शेयर तो है ही, बेहतर डिविडेंड पे कर रहा है। पिछले साल भी 1.58 रुपीस का डिविडेंड था पहली बार में, फिर 25 पैसा साल में 2 बार पे करता है। तो ये बहुत अच्छी बात है कि डिविडेंड पे। और अगेन अगर आप इसको 70 के प्राइस से मत काउंट करेगा, क्योंकि तब यह शेयर 30 रुपए के आसपास या उससे नीचे ही ट्रेड कर रहा था, ठीक है, तब इतना डिविडेंड था। इस साल चांसेस है कि जब शेयर 70-80 पे ट्रेड कर रहा है तो डिविडेंड भी डबल पे करेगा। देखते हैं क्या होता है, लेकिन डिविडेंड डबल पे कर भी सकता है। ये कंपनी जो है वो भारी भरकम डिविडेंड पे करती है, अच्छा खासा प्रॉफिट कमाती है। प्रमोटर यहाँ पर गवर्नमेंट है, डिविडेंड का सबसे बड़ा पैसा इन्हीं को मिलता है, सरकार को ही मिलता है। और यही वजह है कि जो कंपनी अच्छा रेवेन्यू अच्छा प्रॉफिट कमाती है, सरकारी कंपनी, वो भारी भरकम डिविडेंड पे करती है, क्योंकि वो पैसा जाता है सरकारी तिजोरी के अंदर। यहाँ पर रेवेन्यू अगर आप देखो तो हर साल बढ़े हैं, हर साल के रेवेन्यू पिछले साल के मुकाबले ज़्यादा है, आगे भी वही होगा। प्रॉफिट भी अगर आप देखो तो हर साल का प्रॉफिट पिछले साल के मुकाबले ज़्यादा है, आगे भी वही होगा। 380 करोड़ का प्रॉफिट पिछले दो क्वार्टर में दिखाया है, दोनों क्वार्टर में, जो कि बहुत अच्छा प्रॉफिट है ये। Rail Vikas Nigam देखा जाए तो भैया 12 का इसका पी रेशो है, सेक्टर पी 21-22 का है, 100% एनालिस्ट भी कहते हैं खरीदारी करो। मुझे लगता है कि थोड़ा सा थोड़ा सा वेट करना चाहिए। पैंसठ रुपये का लेवल अब मुझे एक्चुअली में जेन्युइनली पसंद आता है कि उससे नीचे अगर जाएगा तो मौके बनेंगे। देखो जब ये सस्ता था कई सारे वीडियोस थे मेरे, बाद में अगर आप देखो तो एक बहुत बड़ी तेज़ी हमने इससे पहले भी देखी है Rail Vikas Nigam में, लेकिन जितनी बड़ी तेज़ी देखी है उतनी बाद में थोड़ी वक्त बाद हमें करेक्शन भी देखने को मिला है। अगर आप 3 साल का ग्राफ देखोगे तो बेहतर तेज़ी यहाँ पर देखने को मिली, फिर करेक्शन भी आया, फिर तेज़ी आई, करेक्शन आया, फिर बड़ी तेज़ी आई, फिर बड़, फिर फिर करेक्शन देखने को मिला। इस बार भी वही हुआ है, तो करेक्शन थोड़ा बहुत बनता है यहाँ पर, और ये बहुत बड़ी तेज़ी है ये, तो करेक्शन बनता है, थोड़ा बहुत करेक्शन आपको शायद देखने को मिल भी सकता है Rail Vikas Nigam के शेयर में, और अगर जाता है तो खरीदारी के मौके बनते भी हैं वहाँ पर। शेयर होल्डिंग को लेकर देखा जाए तो सबसे बड़ी होल्डिंग प्रमोटर के पास है 78.20। अब यहाँ पर सेबी का रूल कहता है कि 75% से ज़्यादा की होल्डिंग कोई भी कंपनी ओन नहीं कर सकती है।
तो आने वाले दौर में इसी साल हो सकता है कि सरकार अपनी होल्डिंग को कम करती नजर आए एफपीओ के जरिए या किसी और तरीके से, लेकिन सरकार अपनी होल्डिंग को कम करेगी आने वाले दौर में और पचहत्तर परसेंट तक लेकर आएगी। म्यूचुअल फंड के पास है जरूर होल्डिंग, लेकिन थोड़ी सी कम है, zero point zero four percent की ही है। सिक्स पॉइंट फोर्टी परसेंट है डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन के पास, टू पॉइंट फोर्टी फाइव परसेंट है एफ आई के पास। और सरप्राइजिंगली एफ आई ने बड़ी खरीदारी करी है, वन पॉइंट सेवेंटी सिक्स परसेंट की एफ आई की जो होल्डिंग है वो बढ़ के टू पॉइंट फोर्टी फाइव पर आई है। हालांकि बिकवाली करी है म्यूचुअल फंड्स ने और डोमेस्टिक वालों ने यहाँ पर बिकवाली करी है। रिटेल की बात करें तो नाइन पॉइंट जीरो एट परसेंट की जो रिटेल की होल्डिंग थी वो नाइन पॉइंट जीरो एट परसेंट ही है। रिटेल वाले जहां थे वही है, ना खरीदा ना बेचा, कुछ नहीं किया उन्होंने। सरकार ने भी कुछ नहीं किया, ना खरीदा ना बेचा। जो यहाँ पर बिकवाली जनरली हुई है वो, वो म्यूचुअल फंड्स और अदर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन की तरफ से बिकवाली हुई है और एफ आई की तरफ से हमें यहाँ पर खरीदारी देखने को मिली है। ठीक है, ओवरऑल Rail Vikas Nigam अच्छा डिविडेंड पेइंग शेयर जरूर है, नजर होनी चाहिए इस कंपनी के ऊपर। नतीजे उतने ज्यादा एक्साइटिंग तो नहीं है पहली चीज, तो शायद आप एक बड़ी रफ्तार की उम्मीद नहीं कर सकते। थोड़ा सा करेक्शन आप यहाँ पे डेफिनेटली एक्सपेक्ट कर सकते हो, शायद देखने को मिल जाए। लेकिन मैं यही कहूंगा कि अगर पैंसठ रुपए के नीचे अगर आपको Rail Vikas Nigam का शेयर देखने को मिलता है तो शायद खरीदारी के मौके बन सकते हैं। लेकिन साथ में ये भी ऐड करना चाहूंगा कि अगर मार्केट की कंडीशन थोड़ी सी खराब रही और शायद थोड़े से और करेक्शन आए तो हर पाँच रुपए की गिरावट में लॉन्ग टर्म के लिए आप ऐड करके चल सकते हो। कंपनी अच्छी ज़रूर है, रेलवे में बहुत कुछ करना बाकी है। आने वाले दौर में रेलवे इंफ्रास्ट्रक्चर पर बहुत ज़्यादा जोर दिया जाएगा, कई सारी वंदे भारत ट्रेन चलाई जाएगी, बुलेट ट्रेन की हालांकि शुरुआत करने वाले हैं हम, हालांकि लंबे समय से काम कर रहे हैं उसके ऊपर, लेकिन अभी तक कुछ हुआ नहीं है, लेकिन वो भी होगा आने वाले दौर में। कई सारी सिटीज में मेट्रोज का भी काम करना बाकी है। Rail Vikas Nigam भैया एक्सपर्टीज है इन लोगों की इन सारी चीज़ों में, तो डेफिनेटली कई सारे ऑर्डर, कई सारे प्रोजेक्ट जो है वो आने वाले दौर में शायद आपको Rail Vikas Nigam जो है वो हैंडल करती नजर आएगी। तो यही कहूंगा आपसे, खरीदारी करी है, बने रहिए। फ्रेश बाइंग की जहां तक बात है, थोड़ी सी और गिरावट का वेट करें, एटलीस्ट दस बारह परसेंट की गिरावट अगर आती है यहाँ से तो खरीदारी के मौके जरूर बनेंगे। वीडियो को यहीं पर एंड करूंगा, पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करें। चैनल पर अगर पहली बार है तो प्लीज सब्सक्राइब करें। और Rail Vikas Nigam के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.